Hello everyone, देखिए अब question number 16, देखो question number 16 में क्या कहता है The organizers of an essay competition decide that a winner in the competition get a prize of Rs. 100 and a participant who does not win get a prize of Rs. 25 मतलब क्या कह रहा है, जो organizers है, उन्होंने क्या decide किया है कि जो competition को win करेंगे, उनको Rs. 100 रूपीज देंगे, ठीक है और जो नहीं win करेंगे, उनको भी कुछ amount देंगे, वो देंगे 25 रूपीज और जो total price money जो distribute हुई है, वो 3000, मैं जो total पैसा जो उन्होंने दिया है, वो कितना दिया है, 3000 दिया है clear, now find the number of winners, if the total number of participants is 63, तो आपको number of winners निकालने है और total number of participants कितने दिया है, 63 दिया है, तो देखो बहुत ही simple सा question है तो total number जो दिया है, हमें total number of participants कितने दिया है, 63 दिया है, और हमें क्या निकालने है, number of winners, ठीक है तो हम यहाँ let कर लेंगे, कि जो number of winners है, वो x है, ठीक है, let the number of winners, कितने माल लेते हैं, x और अगर यह x है, तो जो नहीं जीते, not win वाले, वो कितने होंगे? 63 total है, win वाले x है तो जो नहीं जीतने हैं, वो कितने होंगे, 63-X, सीधी सी बात है, total 63 है, जीतने वाले X हैं, तो जितने रह गए, वो कैसे निकाल लेंगे हैं, 63-X, और वो क्या है, नहीं जीतने वाले हैं, सीधी सी बात है, ठीक है, तो हम यहां कैसे लिखेंगे इसको बताओ, यहां हम लिखे पार्टिसिपेंट कितने होंगे वो 63-X होंगे बताओ इतनी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है ठीक है अब तो बड़ा सिंपल है कोश्चन देखो आपको पता है कोश्चन उसने काया कि जीतने वाले है उसको 100 रुपीज दिये और जो नहीं जीतने है उसको हमने कितने दिये है 25 रुपीज दिये है वो यही बात भोग रहा है तो देखो और टोटल मनी कितनी डिस्टिब्यूट गई है उन्होंने 3000 है ठीक है अब तो देखो ओवेसी बात है जो वीनर है उनको कितना प्राइस मिला होगा उनको कितनी मनी मिली है टोटल देखो मांगर वीनर 10 है तो उनको मनी कितनी मिली है 100 से मुलिपलाई करूँग न क्योंकि हरे एक को 100 मिले है तो कितने हो गए 1000 होगए तो ये वली चीज मैं निकालना चाह रहूं यह तो मुझे नहीं पता X जो कि मैंने यहाँ 10 लिया है ठीक है तो winners को जितनी money मिली है वो कैसे पर चलेगा 100 rupees मिले हैं और कितनों को मिले है X participants को ठीक है तो 100 X क्या आ गया है उसका money आ गई plus जो नहीं जीते हैं उनको कितने मिले है 25 rupees मिले है और वो कितने participants है 63 minus X माल लो यह कितने है 20 है माल लो यह वाले 63 minus X को कितना माल है 20 है जो नहीं जीते हैं और उनको मिले है 25 rupees तो multiply करूँगा कितना आ गया यह 500 rupees मिले है मतलब इनको total यह चीज मैं आपको समझा रहा हूँ तो यह money बता रहा हूँ मैं वीनर्स की money और यह जो not winners मतलब जो जिते नहीं है ठीक है उनकी money है clear और total money जो दिये है इन्होंने जो organizer थे उन्होंने कितनी दिया यह 3000 rupees दिये clear तो देखो यह आगया आपके पास 100 X plus 25 और 63 को multiply करो कितना आएगा यह आपके पास देखो 5 3 दा 15 165 जा 30 और यह 131 23 जा 6, 26 जा 12 यह आगया 5, 7, 5 1, 5, 7, 5 25 इंटो X 25 और यह आगया इदर 3000 बहुत सिंपल कोशन दिये समझ में आया कि नहीं देखो सीजी सी बात है number of winner हमने माल लिये और जो नहीं जितने हैं वो माल लिये यह number है ठीक है उन participants के उसके बाद हमें money की बात करनी थी total money winners के बात कितनी गई होगी एक को 100 रुपीज दिये हैं उन्होंने ठीक है तो obvious ही बात है जितने winner है उन से multiply करूँगा न 100 को total money winners के आजाएगी और जो नहीं है winner उनके जितने number है उनको उनकी price money से multiply करूँगा तो वो total money आजाएगी उनको कितनी मिली है और इन सब की मिला के कितनी value है 3000 बली हुई है बस solve करनी है equation x की value आजाएगी और वो ही आपसे पूछता है वो number of winner तो x निकल जाएगा यहां से देखो 100x minus 25x यहां रहने देते हैं और यह है देखो 3000 और यह minus का 1575 3000 में से 1575 minus करो 9 में से 7 गए 2 9 में से 5 गए कितने रहते हैं 4 और 2 में से बन गए 1 तो यह आपके पास आ रहा है 1425 और 100 में से 25 minus करोगी तो 75 आता है तो 75x आ गया x इदर ही रहने देंगे 1425 और 75 इदर multiply में है तो इदर जाके divide में आएगा इसको देखो हम किसे कट करें 5 से करते हैं देखो 5 2 जा 10 4 2 5 8 जा 40 और 5 5 जा 25 और यह कितना 5 1 जा 5 और 255 जा 25 हो गया ठीक है अब देखो यह किसी पे कटता है क्या देखो यहाँ से अगर हम देखें 5 पे अगेन काड़ देते हैं 5 5 जा 25 और 5 7 जा 35 5 3 जा 15 3 पे 3 1 जा 3 3 9 जा 27 तो 19 आगया अंसर कितना अंसर आ रहे आपके पास यह 19 तो यानि कि जो number of winner है वो हमारे पास आ गये कितने है वो 19 है clear है इतनी बार यह नहीं समझ रहो अब जैसे इस question यह तो अंसर आ आपके पास इसको verify करना चाहते हो तो देखो total money थी कितनी? 3000 ठीक है तो number of winner हमें बाचल गये 19 और 19 को 100 रुपीज मिले तो इनकी कितनी money होगी total 1900 और जो नहीं win किये वो कितने होए थे जैसे माल दो यह 63 माइनस X थे न तो 63 में से X मतलब 19 माइनस करो कितना आएगा 13 में से 9 गये 4 और इधर कितने बचे 55 में से 1 गया कितना होता है 44 ठीक है और इनको कितने पैसे मिले थे जो नहीं चितने थे 25 रुपीज मिले थे 44 इंटू 25 मुल्टिप्लाई करेंगे ना तो देख लेखते हैं कितने पैसे हैं ये थे 0, 8, 10 ये 1100 थे ठीक है इनकी मनी कितनी थी 1100 तो देख लो टोटल मनी ये 1900 विनर्स की और जो नोट विनर्स थे उनकी टोटल मनी कितनी 1100 इनको एड़ करो 3000 ये बनती है तो यानि की अपना अंसर ये बिल्कुल सही है ठीक है ये सिरफ आप कि नोलेज बढ़ाने की बात है और कुछ नहीं नहीं तो ये अंसर आई चुका था ये कोश्चन खतम था ठीक है ये आपकी सिरफ बताने के लिए कि एक्चली कोश्चन में हो क्या रहा है तो आपको ये रहे कि हाँ ये लोजिकली चीते हैं सारी क्लियर है बात